Hello friends, welcome back. दोस्तों, आज जिस film की बात होगी वो एक स्पोर्ट्स ड्रामा film है। इनिशियली अगस्त में इंडियन film फेस्टिवल मेलबर्न यानी कि I F F M में रिलीज हुई। उसके छः दिन बाद वर्ल्ड वाइड रिलीज हुई और आज से ओ टी टी पे आ रही है। अब आती हूँ मैं इसकी स्टोरी डिकोड सेक्शन में। जिंदगी लॉजिक का खेल नहीं, मैजिक का खेल है। ये एसेंस है चीनी कम पा और चुप जैसे फिल्मों के प्रोड्यूसर डायरेक्टर आर बाल्की की नई film घूमर का। ये film इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर दिखाने वाली एक इंस्पिरेशनल स्टोरी है, जो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी हार ना मानने की सीख देती है। कहानी एक हाथ ना होने पर भी ओलंपिक में गोल्ड मेडल जिताने का कारनामा करने वाले शूटर कैरोली टेक्सास की असल जिंदगी से इंस्पायर्ड है। पर यहाँ हीरोइन अनीना यानी कि saiyami kher का सपना cricket है। अनीना इंडियन cricket टीम में देश के लिए खेलना चाहती है। अपनी मेहनत और बैटिंग के दम पर वो नेशनल टीम में जगह भी बना लेती है, मगर जब वो अपने इस सपने से बस एक कदम दूर होती है, एक एक्सीडेंट में अपना दायां हाथ गंवा बैठती है। अब क्या एक हाथ से कोई cricket खेल सकता है? अगर हाँ तो कैसे? ये जानने के लिए ओटीटी की ओर रुख करना होगा, मतलब आपको film देखनी होगी। अब आती हूँ मैं एक्टर्स की परफॉर्मेंस और कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे। हर बार एक चौंकाने वाला डिफरेंट सब्जेक्ट चुनना बाल्की की खासियत रही है। फिर वो एक मिडिल एज्ड शेफ की लव स्टोरी चीनी कम हो या बचपन में एल्डर दिखने वाले प्रोजीरियाग्रस्त बच्चे की कहानी पा, जेंडर की अदला बदली वाली की एंड का हो या साइलेंट स्टार और उसके वॉइस ओवर आर्टिस्ट वाले समिताभ, जिसे वो अपने ह्यूमर और हल्के फुल्के अंदाज में सुनाते हैं। यहाँ भी उन्होंने एक सरप्राइज करने वाली बेहद इंटेंस कहानी चुनी है, फिर भी हंसी मजाक के पल खूब जुटाए हैं। अनीना के एक हाथ वाले क्रिकेटर बनने के इस सफर में उसका द्रोणाचार्य बनता है अतरंगी पदम सिंह सोढ़ी उर्फ पैडी यानी कि अभिषेक बच्चन, जो शराब में डूबा फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर है। वहीं घर पर उसकी पूरी फैमिली, खासकर दादी शबाना आजमी और चाइल्डहुड लवर जीत यानी कि अंगद बेदी सपोर्ट सिस्टम बनते हैं। इन सब के आपसी केमिस्ट्री लुभाती है। वहीं राहुल सेन गुप्ता और ऋषि विरमानी संग मिलकर लिखी बाल्की के film के डायलॉग इसका एक और स्ट्रॉन्ग साइड है। जिंदगी जब आपके मुंह पर दरवाजा बंद करती है तो उसे खोलना नहीं तोड़ना पड़ता है। मैं एक दिन cricket खेलना चाहता था, मैं एक दिन ही cricket खेल पाया, जैसे कई बढ़िया डायलॉग है film में।
एक्टिंग की बात करें तो सैयामी को बहुत ही दमदार किरदार मिला है और उन्होंने उसे जीने के लिए भरपूर मेहनत भी की है। लेकिन ऐसे इंटेंस रोल में उनके चेहरे पर जो दर्द, गुस्सा, जुनून दिखना चाहिए था, उसके लिए अभी उन्हें खुद को और तराशना पड़ेगा। अभिषेक बच्चन ने पैडी के रूप में बेहतरीन पारी खेली है। ऐसा लगता है कि मणि रत्नम के बाद बाल्की ही ऐसे डायरेक्टर हैं जो अभिषेक के भीतर छिपे एक्टर को निचोड़ने की कला जानते हैं। वहीं दादी बनी शबाना आजमी की जितनी तारीफ करे कम होगी। अनीना की प्रोग्रेसिव और प्रैक्टिकल दादी के रूप में अपनी एफर्टलेस एक्टिंग से वो दिल जीत लेती हैं। अंगद बेदी और इवानका दास ने भी बढ़िया काम किया है। लेकिन film में कमियां भी हैं, जैसे film देखते वक्त कई सवाल मन में उठते हैं कि क्या cricket रूल्स के आधार पर यह पॉसिबल भी है कि कोई एक हाथ वाला खिलाड़ी नेशनल टीम में चुना जा सके, गोल गोल घूमकर बॉलिंग कर सके। बाल्की ने एग्जाम्पल्स के जरिए इन डाउट्स को दूर करने की कोशिश भी की है, लेकिन उनके लॉजिक बहुत कन्विंसिंग नहीं लगते। सेकेंड हाफ प्रेडिक्टेबल तो है ही, क्लाइमेक्स का cricket वाला हिस्सा बेहद ड्रामेटिक हो गया है। जिस तरह लोग वुमेन्स cricket के दीवाने दिखाए गए हैं वो हकीकत से दूर लगता है। ड्यूरेशन 134 मिनट्स। ट्वेल्थ अगस्त 2023 IFFM में रिलीज हुई। 18 अगस्त 2023 वर्ल्ड वाइड रिलीज हुई। टेंथ नवंबर 2023 से जी फाइव पे स्ट्रीमिंग हो रही है। अब आती हूँ मैं फाइनल सेक्शन में, मतलब आपको ये film देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। My verdict. लेकिन देखा जाए तो इस film के एसेंस की तरह सिनेमा भी तो लॉजिक का नहीं बल्कि मैजिक का खेल है। तो आर बाल्की के इस मैजिक को एक बार ज़रूर देखा जा सकता है। Thank you. तो मैं यहीं पे इस वीडियो को एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।